बच्चों, हम अपने दैनिक जीवन में कितनी ही चीज़ों का उपयोग करते हैं। जैसे सुबह उठते ही आप ब्रश करते हैं। आ, हम बोले कि सुबह उठते ही आप चाय की एक चुस्की लेते हैं। या दिन भर में जो भी क्रियाएँ हम करते हैं, हम नहाते हैं तो आ, साबुन का यूज़ करते हैं, हम कपड़े पहनते हैं। और ये सारी चीज़ें, जैसे एक छोटी छोटी चीज़ों की हम बात करें, जैसे टूथपेस्ट हो गया, ब्रश हो गया, आप नहा रहे हैं, साबुन का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम चाय पी रहे हैं तो उसमें चाय पत्ती, शक्कर का इस्तेमाल कर रहे हैं, दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये सारी वस्तुओं को आप बाज़ार से खरीद कर लाते हैं। तो क्या लगता है कि ये सारी वस्तुएँ उस बाज़ार में या जिस दुकान से आप लेकर आते हैं, ये वहीं पर बनाई जाती हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। ये सारी वस्तुएँ जो हैं वो किसी फैक्ट्री में, किसी कारखाने में बनाई जाती हैं और वहाँ से फिर बाज़ार तक लाई जाती हैं, जहाँ से जिस दुकान से आप उसे खरीद कर लाते हैं। मतलब हम ये कहें कि वो उपभोक्ताओं तक पहुंचाई जाती हैं। लेकिन जो फैक्ट्री या कारखाने जहाँ पर उसे बनाया जा रहा है, तो उस वस्तु या पदार्थ को बनाने के लिए भी आ, हम देखेंगे कि आ, किसी न किसी रॉ मटेरियल या कच्चे माल की ज़रूरत पड़ती ही है। तो वो रॉ मटेरियल फैक्ट्री या कारखाने तक पहुंचाया जाएगा। जैसे आप शक्कर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके लिए आ, चीनी बनाने के लिए रॉ मटेरियल जो है वो गन्ना होता है। तो गन्ने को खेतों से लाया जाएगा फैक्ट्री या कारखाने तक, फिर उसे प्रोसेसिंग करके शक्कर का रूप दिया जाएगा और उस शक्कर को उपभोक्ताओं तक पहुंचाने के लिए बाजार तक लाया जाता है। चाहे वो टूथब्रश की हम बात करें, हम कपड़ों की बात करें, तो कपड़ा भी जो है उसके लिए रॉ मटेरियल कॉटन या कपास कपास जो है वो खेतों से लाया जाएगा। तो ऐसी ही बहुत सारी चीज़ें हम किसी भी वस्तु या पदार्थ की बात कर ले जो हम अपने दैनिक दिनचर्या में उपयोग करते हैं, तो वो आ, उसके लिए, उसे बनाने के लिए किसी न किसी कच्चे माल की ज़रूरत पड़ती है। और उस कच्चे माल को आ, पहले खेतों से या जिस जगह पर वो मिल रही है, उत्पादित की जा रही है, वहाँ से फैक्ट्री या कारखाने तक पहुँचाया जाएगा और फैक्ट्री या कारखाने में उसे उत्पादित करने के बाद, प्रोसेसिंग करने के बाद, उसके उत्पादन के बाद उसे उपभोक्ताओं तक पहुँचाने के लिए बाजार तक ले जाया जाता है।
तो बच्चों, इस आ, हम कहें कि आ, चाहे उत्पादन के लिए रॉ मटेरियल की ज़रूरत हो या प्रोसेसिंग होने के बाद जो वो प्रोडक्ट बन रहा है उसे मार्केट तक ले जाने के लिए किसी साधन की आवश्यकता तो पड़ेगी ही, और वो साधन क्या होगा? कोई ना कोई परिवहन का साधन। मतलब परिवहन के माध्यम से, ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से वो चीज़ें जो हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाई और ले जाई जाती हैं। तो आज हम बात करते हैं परिवहन के साधन पर, परिवहन एवं संचार, जो आज आपका चैप्टर है परिवहन एवं संचार, इस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे। तो आ, हम बात करें कि परिवहन क्या है। परिवहन एक प्रकार से आर्थिक क्रियाकलाप है, और जब हम इसे आर्थिक क्रियाकलाप कह रहे हैं तो किस प्रकार का? हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है, ये तृतीयक आर्थिक क्रियाकलाप के अंतर्गत आएगा, क्योंकि परिवहन के माध्यम से ये हमें सेवाएं जो हैं वो प्रदान कर रहा है। परिवहन की सेवा हमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने और ले जाने से संबंधित सेवा जो है वो प्रदान कर रहा है। तो हम सिर्फ बात कर लें कि परिवहन, जैसे हमने कहा कि आज हम चर्चा करेंगे परिवहन एवं संचार पर, तो परिवहन का तो तात्पर्य हो गया कि किसी वस्तु, पदार्थ या व्यक्तियों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने और ले जाने की जो क्रिया है वो परिवहन कहलाएगी। और आजकल यदि हम बात करें तो हम देखते हैं कि यदि आपको कोई चीज़ चाहिए, चाहे वो खाने की वस्तु हो या आप कपड़े मंगाने के लिए आपको शूज़ मंगाना होता है, आपको मोबाइल मंगाना होता है, तो उसके लिए भी आप एक फ़ोन से ऑर्डर कर देते हैं और वो चीज़, वस्तु जो है वो आपके घर तक पहुंच जाती है। तो हम इसके लिए हम कह सकते हैं कि हम ऑनलाइन जो है वो प्रक्रिया अपना रहे हैं किसी वस्तु या पदार्थ को मंगाने के लिए। आपको ट्रेन से जाना है, सफ़र करना है, तो आप ऑनलाइन टिकट बुक कर रहे हैं। आपको एयर से ट्रांसपोर्ट करना है, एयर से किसी एयर ट्रांसपोर्ट के माध्यम से किसी दूसरे स्थान को जाना है, तो भी आप ऑनलाइन टिकट बुक कर देते हैं। तो ये क्या है? ये आ, हम कह सकते हैं कि हमारे एक संचार का माध्यम हो गया। तो आइए अब हम बात करते हैं परिवहन और संचार पर।
सबसे पहले हम बात कर लेते हैं परिवहन पर। तो हम देखते हैं ये परिवहन के जो है वो मुख्य रूप से तीन साधन हैं। पहला स्थल परिवहन, दूसरा जल परिवहन और तीसरा है वायु परिवहन। अब जब हम फिर से स्थल परिवहन का वर्गीकरण कर दें या हम कहें कि स्थल परिवहन में भी परिवहन के कौन-कौन से माध्यम हैं, तो हम देखते हैं कि पहला है सड़क परिवहन, दूसरा रेल परिवहन और तीसरा है पाइपलाइन परिवहन। हमें आ, पता है कि हम जब सड़क या रोड के माध्यम से, सड़कों के माध्यम से परिवहन कर रहे हैं या इस माध्यम से आ, किसी वस्तु या पदार्थ को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाता है तो वो सड़क परिवहन। वहीं रेल में भी हम सफ़र करते हैं, रेल में यात्रियों को भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाता है और वहीं मालगाड़ी में जो अलग-अलग प्रकार के उत्पाद हैं, गुड्स हैं, उनको भी मालगाड़ी के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाता है। और अब तो हमने इतना अधिक विकास कर लिया है कि पहले जो पाइपलाइन था वो तो आ, नगरों या गांवों में जो है पानी की आपूर्ति करने तक सीमित था, लेकिन अब हम देखते हैं कि जो सॉलिड जैसे एक लौह अयस्क है उसको भी स्लरी में परिवर्तित करके हम पाइपलाइन के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। और हाँ, डेनमार्क में तो हम यहाँ तक देखते हैं कि वहाँ खेतों से जो दूध है या उस, वो जो प्रोडक्ट है उसे सीधे कारखानों तक पहुँचाया जाता है। तो आ, ये हो गई पाइपलाइन परिवहन की बात। इसके बाद हम आते हैं आ, जल परिवहन में। तो जल परिवहन में भी हम देखते हैं इसके दो माध्यम हैं। एक तो आंतरिक जल परिवहन, मतलब अंदर ही आंतरिक किसी देश या प्रदेश के अंदर जो झील है या नदियां हैं या तालाब हैं, नहरें हैं, इसके माध्यम से जो परिवहन किया जाता है वो आंतरिक जल परिवहन हो गया। और दूसरा है आपका महासागरीय या सागरीय जल मार्ग। इसके आ, हम समुद्र में जो ये यातायात या परिवहन किया जा रहा है उससे तो हम एक देश से दूसरे देश तक परिवहन कर सकते हैं या यात्रा कर सकते हैं, सामान को लाया या ले जाया जा सकता है। तो ये हो गया सागरीय या महासागरीय जलमार्ग। इसके बाद वायु परिवहन। वायु परिवहन भी दो प्रकार के हैं। पहला राष्ट्रीय वायु परिवहन और दूसरा है अंतरराष्ट्रीय वायु परिवहन। जब हम देश के अंदर ही एक राज्य से दूसरे राज्य, जैसे आप मुंबई से कोलकाता के लिए उड़ान भर रहे हैं या दिल्ली से कोलकाता के लिए उड़ान भर रहे हैं, अलग-अलग जगहों पर एक देश के अंदर ही जब हम यात्रा करते हैं तो वो राष्ट्रीय मार्ग हो गया। और जब हम एक देश से दूसरे देश, जैसे हम भारत से जापान की यात्रा कर रहे हैं, भारत से यूएसए की यात्रा करें, कहीं भी भारत से हम जर्मनी की यात्रा करें, तो ये आपका अंतर्राष्ट्रीय वायु मार्ग हो गया। तो ये तो हो गए परिवहन के अलग-अलग माध्यम। अब हम इन सभी माध्यमों पर एक-एक करके विस्तृत चर्चा करेंगे। तो आइए हम स्थल परिवहन में भी सबसे पहले सड़क परिवहन पर बात कर लेते हैं। बच्चों, यदि हम प्राचीन समय में जाएं तो हम देखते हैं प्राचीन काल से ही जो सड़क परिवहन है उसका उपयोग होता आया है। लेकिन तब जो सड़कें हैं वो इतनी अधिक विकसित नहीं थी, उतना इतना अधिक विकास नहीं हो पाया था। तब कच्चे रास्ते, बैलगाड़ी रास्ता, ये सब का उपयोग जो है वो किया जाता था। लेकिन जैसे जैसे समय के साथ साथ हम विकास की ओर बढ़ते गए, हमने प्रौद्योगिकी का विकास किया, तो हम देखते हैं कि हमने स्थल परिवहन में बहुत अधिक नए-नए आयाम जो है वो रच लिए। और वो कैसे, जो हमारे कच्चे रास्ते थे, ऐसे स्थान जहाँ तक हमारी पहुँच नहीं हो सकती थी, ऊंचे पर्वतीय क्षेत्र, दलदली क्षेत्र, ऊबड़-खाबड़ रास्ते, वहाँ तक भी हमने पहाड़ों को काट कर सड़कों का विस्तार कर लिया, रेल लाइनें जो हैं वो बिछा ली। हमने जहाँ जिन ऊंचाइयों पर हम नहीं पहुंच पा रहे हैं तो हमने रोपवे का विस्तार वहां पर कर लिया। और अभी हमने कहा था ना कि पहले तो पाइपलाइन के माध्यम से हम सिर्फ जो पानी की आपूर्ति करते थे, लेकिन अब हम बहुत सारे प्रोडक्ट्स को इवन जो सॉलिड फॉर्म में भी मिलते हैं, जैसे आयरन ओर है, उसको भी हम स्लरी फॉर्म में बदल कर पाइपलाइन के माध्यम से ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो समय के साथ-साथ हमने विकास किया, नई-नई प्रौद्योगिकी का विकास किया और हम स्थल परिवहन में भी नए-नए आयाम जो है वो रचते गए हैं। अगर हम भारत की सड़क प्रणाली की बात करें तो हम देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद पूरे विश्व की दूसरी सबसे बड़ी सड़क प्रणाली वाला देश है हमारा भारत। यहाँ पर सड़कों की कुल लंबाई जो है वो छप्पन लाख किलोमीटर है और ये आंकड़े 2017-18 के अनुसार हमें ये बताते हैं। और इन सड़कों के माध्यम से हम देखेंगे कि प्रति वर्ष जो है वो लगभग 85% जो यात्री हैं वो सड़कों के माध्यम से यात्रा करते हैं और लगभग 70% जो है वो सड़कों के माध्यम से भार का या माल की ढुलाई का जो कार्य है वो किया जाता है।
आगे हम देखते हैं कि सड़क परिवहन के आ, क्या गुण हैं। तो बच्चों, जैसा कि हम सभी को पता है कि आ, सड़क परिवहन के माध्यम से या सड़क के माध्यम से जब हम यात्रा करते हैं तो एक तो ये एक सस्ती सेवा है। दूसरी चीज़ कि जो घर या व्यवसाय तक जब हम इसके माध्यम से यात्रा करते हैं तो हम देखते हैं कि इसकी जो पहुंच है सड़क परिवहन की, वो हमारे घर और जो व्यवसाय स्थल है वहाँ तक ये हमें पहुँच जो है वो प्रदान करता है। और इसके साथ ही साथ आ, हम देखेंगे कि सामान की सुरक्षा भी इस सड़क परिवहन का एक महत्वपूर्ण गुण है। अब जब हम आ, इसके विकास की बात करें कि सड़क परिवहन का जो आधुनिकतम विकास है वो कब से हुआ, तो हम थोड़ा पहले चले जाते हैं तो देखते हैं कि दूसरे विश्व युद्ध तक जो है वो सड़क परिवहन का बहुत अधिक विकास नहीं हो पाया था। हम अपने भारत की बात कर रहे हैं। इसके बाद दूसरे विश्व युद्ध के बाद हम देखते हैं, या हम बात कर लें कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले, तो जब तक भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था उसके पहले 1943 में सर्वप्रथम सर्वप्रथम प्रयास जो है वो सड़क परिवहन का, सड़क परिवहन के विकास का किया गया और इस दौरान एक योजना बनाई गई जिसे कि नागपुर योजना के नाम से जाना जाता है, लेकिन ये योजना जो है वो सफल नहीं हो पाई। और कारण क्या था कि ये योजना सफल क्यों नहीं हुई? तो उस समय अंग्रेज़ों का शासनकाल था और अंग्रेज़ों के बीच और हमारी भारत की जो अलग-अलग रियासतें थीं, उन रियासतों में, उन रजवाड़ों में जो राजा राज्य करते थे, उन दोनों के बीच हम कह सकते हैं कि समन्वय या सामंजस्य की कमी के कारण ये नागपुर योजना 1943 में असफल रही या क्रियान्वित नहीं हो पाई। इसके बाद फिर से आ, सड़क परिवहन के विकास की बात सोची गई और दूसरा जो प्रयास था वो 1961 में किया गया और इसमें एक 20 वर्षीय योजना, इसमें भी प्लानिंग की गई सड़कों के विकास की और एक 20 वर्षीय योजना को तैयार किया गया। और जब ये 20 वर्षीय योजना तैयार की गई तो हम देखते हैं कि तब भी आ, आ, ये जो सड़कों का विकास था वो नगरों, नगरीय क्षेत्रों तक या नगरों के आसपास जो विकसित क्षेत्र हैं उन तक ही सर्वाधिक मात्रा में इनका विकास हो पाया। और जो सुदूर अंचल, सुदूर ग्रामीण जो क्षेत्र थे, बहुत उबड़-खाबड़ रास्ते थे, वहाँ तक इसकी जो बहुत अधिक पहुँच है सड़क परिवहन की, वो नहीं हो पाई थी।
उसके बाद यदि हम आधुनिक समय में बात करें तो हम देखते हैं कि अब तो सड़क परिवहन का इतना अधिक विकास हो गया है कि जितने भी दलदली क्षेत्र, सुदूर ग्रामीण अंचल जहाँ तक की पहुँच नहीं हो पाती है, उन तक भी, उन ग्रामीण अंचलों तक भी हम देखेंगे कि पक्की सड़कों का विस्तार कर लिया गया है। और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से तो हम देखते हैं आप जगह-जगह अपने ग्रामीण अंचलों में, ग्रामीण क्षेत्रों में आप इसको देखते भी होंगे। इस योजना के माध्यम से सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों तक भी सड़कों का विस्तार जो है वो कर लिया गया है। हाँ, अब हम देखते हैं कि वर्तमान में ये जो सड़क है इसके निर्माण का कार्य या इसके रखरखाव का कार्य जो है वो मुख्य रूप से केंद्रीय लोक निर्माण विभाग और केंद्र की जब हम बात करें तो और राज्य लोक निर्माण विभाग के द्वारा, जिसे हम CPWD और SPWD के माध्यम से ये कार्य जो है वो किया जाता है। Central public welfare department and state public welfare department. केंद्र में देश के अंदर जब ये कार्य करना होता है तो केंद्र सरकार ये कार्य देखती है और राज्यों के अंदर राज्य की सरकार या राज्य सरकार का ये विभाग जो है इस कार्य को करता है, सड़कों के निर्माण और उसके रखरखाव का। अब बच्चों, अगर हम थोड़ा प्राचीन समय में नज़र डालें कि भाई भारत आज़ाद नहीं भी हुआ था, उसके पहले जब अंग्रेज़ों का शासनकाल था और उसके पहले मुग़लों ने शासन किया, तो उस दौरान हम देखते हैं कि इसका प्राचीन समय में जो प्रथम प्रयास था वो जब मुग़लों का शासनकाल था, तो मुग़लों के शासनकाल के दौरान उसके एक शासक थे शेर शाह सूरी। इन्होंने अपने साम्राज्य को और अधिक इसका विस्तार करने के लिए और अपने साम्राज्य को बहुत अधिक सुदृढ़ बनाने के लिए एक शाही राजमार्ग का निर्माण किया। और ये शाही राजमार्ग जो था वो पेशावर से लेकर, पेशावर जो प्राचीन समय में हमारा अखंड भारत था और वर्तमान में ये पाकिस्तान में है, पेशावर से लेकर कोलकाता तक एक शाही मार्ग का निर्माण किया। और ये जो मार्ग था ये सिंधु घाटी से सोनार घाटी तक जो है वो फैला हुआ था, या इन दोनों मार्गों को, इन दोनों स्थानों को इस मार्ग के द्वारा जोड़ा गया। अब हम देखते हैं कि जब अंग्रेज, मुगलों के बाद जब अंग्रेजों का शासनकाल आया तो अंग्रेजों के शासनकाल में जो इसका नाम है वो बदल कर रख दिया गया जीटी रोड, या जिसे ग्रांड ट्रंक रोड के नाम से भी हम जानते हैं। और इसके ग्रांड ट्रंक रोड के फिर से दो डिविजन्स जो हैं वो वर्तमान में किए गए हैं। पहला अमृतसर से दिल्ली जो नेशनल हाईवे वन है, और दूसरा एन एच टू जो है वो दिल्ली से कोलकाता तक इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है।
भारत की जो सड़क प्रणाली है उसको प्रमुख चार वर्गों में रखा गया है और ये विभाजन किस आधार पर किए गए हैं या किस उद्देश्य के आधार पर किए गए हैं, तो हम देखते हैं कि जो भारत में इन सड़कों का जिनके द्वारा निर्माण किया जाता है या रखरखाव का जो कार्य है, जिन्हें जिम्मेदारी मिली हुई है, इस आधार पर इनके निर्माण और रखरखाव के आधार पर इनका वर्गीकरण जो है वो किया गया है। तो इसमें प्रमुख रूप से हम चार वर्ग देखते हैं। पहला वर्ग है राष्ट्रीय राजमार्ग या नेशनल हाईवे, दूसरा है राज्य महामार्ग या स्टेट हाईवे, तीसरा है जिला सड़कें या डिस्ट्रिक्ट रोड और चौथा है ग्रामीण सड़कें। तो ये जो एनएच या नेशनल हाईवे की हम बात करते हैं तो हम पहले देख लेते हैं कि ये कहाँ से कहाँ जोड़ी जाती हैं। तो पहली बात तो इनके निर्माण और रखरखाव की जो जिम्मेदारी है नेशनल हाईवेज़ की, वो केंद्र सरकार की होती है। और हम देखते हैं कि इन सड़कों के माध्यम से जो राज्य की राजधानियां हैं उन्हें आपस में और इसके साथ ही साथ जो प्रमुख पत्तन, जो बंदरगाह हैं, इन सब इन सभी को भी आपस में जोड़ा जाता है या जोड़ा गया है। इसे यदि हम देश की कुल लंबाई, देश में देश में सड़कों की कुल लंबाई की बात करें तो ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं ये देश की कुल सड़कों की लंबाई का दो प्रतिशत जो है वो हमें यहाँ देखने को मिलता है। इसके बाद हम आ जाते हैं स्टेट हाईवे या राज्य राजमार्ग, और ये जो स्टेट हाईवे हैं ये किन स्थानों को जोड़ती हैं? ये राज्य की राजधानी से जो प्रमुख जिला मुख्यालय हैं उन्हें आपस में जोड़ने का काम करती है। और इनका जो भारत की कुल सड़कों की जितनी भी लंबाई है उसके यदि हम प्रतिशत की बात करें तो इसका चार प्रतिशत जो है वो हमें मिलता है। इसके बाद जिला सड़कें आती हैं या डिस्ट्रिक्ट रोड्स, तो ये जिला मुख्यालय को और इसके साथ ही साथ प्रमुख शहर, जो प्रमुख स्थान होते हैं, इन्हें ये आपस में जोड़ने का कार्य करती है और इनका प्रतिशत जो है वो चौदह प्रतिशत है। इसके बाद आती हैं ग्रामीण सड़कें। ये गांवों को मुख्य स्थान जो हैं, मुख्य शहरों से या गांवों को ही मुख्य मुख्य जो गांव हैं उन्हें ही आपस में जोड़ने का कार्य करती है। और यदि हम भारत में बात करें तो कुल 80 प्रतिशत जो है वो इन सड़कों का हमें देखने को मिलता है।
अब हम प्रमुख रूप से बात कर लेते हैं जो भारत के प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। हमने अभी चार वर्ग देखे भारत की सड़क प्रणाली के। तो जो सबसे पहला है नेशनल हाईवेज जिसकी हमने बात की थी, उस पर हम बात करते हैं। तो कुल अलग अलग जो हाईवेज या राष्ट्रीय राजमार्ग हमें देखने को मिलते हैं तो इन सभी पर हम एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। जो राष्ट्रीय राजमार्ग या नेशनल हाईवेज हैं, उनके निर्माण और रखरखाव के लिए एक कमेटी गठित की गई है। या हम ये कहें कि ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण और रखरखाव है, ये भारत के भूतल परिवहन मंत्रालय के अधीन है। और ये एक स्वायत्तशासी निकाय है जो कि पूरे नेशनल हाईवेज के निर्माण और रखरखाव का कार्य देखता है, जिसे NHAI national highway authority of India या भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के नाम से हम जानते हैं। और इस प्राधिकरण का जो गठन है वो 1995 1995 में किया गया। अगर इन राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई की हम बात करें कि कैसे ये समय के साथ आ, इनकी लंबाई बढ़ती गई है या इन राजमार्गों का विकास किया गया, तो हम देखते हैं कि उन्नीस सौ इक्यावन में नेशनल हाईवेज की जो लंबाई है वो 19,700 किलोमीटर थी, जो 2005 में पैंसठ हज़ार सात सौ उनसठ किलोमीटर हो गई। वहीं बढ़कर 2008-9 में इनकी लंबाई 70,934 किलोमीटर हो गई और वर्तमान में यदि हम बात करें 2022 में तो इनकी लंबाई एक लाख चवालीस हज़ार छः सौ चौंतीस किलोमीटर है। बच्चों, पूरे राष्ट्रीय राजमार्गों को हम देखें तो हम देखते हैं कि सबसे अधिक लंबा, सर्वाधिक लंबा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो एन एच फोर्टी फोर है। इसकी लंबाई 3745 किलोमीटर है और ये उत्तर में श्रीनगर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक विस्तृत है। ये जो एन एच फोर्टी फोर है ये पुराने नंबर के जो सात प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, जिनमें कि N H one A, N H one, N H two, N H three, N H seven, N H seventy five और एन एच ट्वेंटी सिक्स को मिलाकर इस राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच फोर्टी फोर को बनाया गया है।
आइए अब हम बात करते हैं भारत के प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग कर। अब इन राजमार्गों पर बात करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं ये पूरे आ, यदि हम देखते हैं कि भारत की कुल सड़कों की लंबाई का हमने देखा कि ये दो प्रतिशत है, लेकिन ये लगभग 40 प्रतिशत जो है वो भार वहन करता है राष्ट्रीय राजमार्ग। अब हम प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्गों पर बात कर लें तो पहला है ग्रांड ट्रंक रोड या जीटी रोड। इस पर पहले भी हमने चर्चा की थी, शायद आपको ध्यान में होगा कि आ, पहले शाही राजमार्ग के रूप में मुगलों के शासनकाल में शेरशाह सूरी ने इसका निर्माण किया था और जब अंग्रेजों का शासनकाल आया तो उन्होंने इसका नाम जो है वो बदल दिया और नाम बदलकर अंग्रेजों ने इसका नाम जीटी रोड या ग्रांड ट्रंक रोड रख दिया। ये वही राजमार्ग है। तो ये ग्रांड ट्रंक रोड जो है भारत के प्रमुख राजमार्गों में इसकी गिनती की जाती है और ये कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है तो हम देखते हैं। ये कोलकाता से होते हुए आसनसोल, धनबाद, वाराणसी, कानपुर, दिल्ली, करनाल, अंबाला, जालंधर होती हुई अमृतसर तक जाती है। इस नेशनल हाईवे के दो भाग हैं। पहला भाग जो है वो अमृतसर से दिल्ली तक है, जो एन एच वन या नेशनल हाईवे वन कहलाता है, और दूसरा भाग जो है वो दिल्ली से कोलकाता तक है, जिसे नेशनल हाईवे 19 कहा जाता है। इसके बाद दूसरे राजमार्ग की हम बात करें तो वह है कोलकाता चेन्नई रोड, जो कि कोलकाता से शुरू होती है और कोलकाता से खड़गपुर, संबलपुर, विजयवाड़ा और गुंटूर होती हुई चेन्नई तक विस्तृत है। ये एन एच सिक्सटीन के नाम से जानी जाती है। तीसरा है मुंबई आगरा रोड, जो मुंबई से शुरू होती है और आगरा तक इसका विस्तार है। मुंबई से शुरू होकर ये नासिक, इंदौर, ग्वालियर होती हुई आगरा तक जाती है। इसकी संख्या है एन एच फिफ्टी टू। इसे जीटी रोड से मिलाने के लिए एक इंपॉर्टेंट नोट है आपके लिए, जो ये मुंबई आगरा रोड है इसे ग्रांड ट्रंक रोड से मिलाने के लिए आगरा से लेकर अलीगढ़ तक इस सड़क का और अधिक विस्तार किया गया है।
इसके बाद चौथा है great Deccan road. Great Deccan road को वाराणसी कन्याकुमारी राजमार्ग के भी नाम से जाना जाता है, जो वाराणसी से शुरू होती है और वाराणसी होती हुई जबलपुर, हैदराबाद, गुंटूर और कन्याकुमारी तक विस्तृत है। इसकी संख्या एन एच फोर्टी सेवन है। इसके बाद पांचवा है मुंबई कोलकाता रोड। मुंबई कोलकाता रोड जो है वो कोलकाता से शुरू होती है। कोलकाता से खड़गपुर, संबलपुर, रायपुर, नागपुर, धुले और आमलमेर स्थान तक जो है वो पहुंचती है और इस स्थान पर ये मुंबई आगरा रोड से मिल जाती है। नागपुर से आ, नागपुर में जीटी रोड से ये मिलती है और इस राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या जो है वो एन एच फिफ्टी थ्री है। अगला प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग है चेन्नई मुंबई रोड। ये दक्कन से शुरू होकर बेंगलुरु, बेलगामी, पुणे होती हुई मुंबई तक पहुंचती है। इसकी संख्या जो है वो एन एच फोर्टी एट के नाम से इसे जाना जाता है। अगला है पठानकोट जम्मू रोड। ये रोड जो है वो पठानकोट से जम्मू तक विस्तृत है और इसकी संख्या एन एच फोर्टी फोर है। ये जो सड़क है वो देश विभाजन के बाद जब भारत का विभाजन हुआ तो कश्मीर से संबंध स्थापित करने के लिए इस रोड का निर्माण कराया गया। इसके बाद अगला है गुवाहाटी चेरापूंजी रोड। ये गुवाहाटी से शुरू होती है और शिलांग होती हुई चेरापूंजी तक पहुंचती है। इसकी संख्या एन एच सिक्स है। इसके बाद दिल्ली मुंबई रोड है। दिल्ली मुंबई रोड दिल्ली से शुरू होती है। दिल्ली से शुरू होकर ये जयपुर, अजमेर, उदयपुर, अहमदाबाद, सूरत होती हुई मुंबई जाती है और इसकी संख्या एन एच फोर्टी एट है। अगला है लखनऊ बरौनी मार्ग। ये लखनऊ से शुरू होकर गोरखपुर, मुजफ्फरपुर होती हुई बरौनी तक जाती है। ये एन एच ट्वेंटी सेवन कहलाती है। अभी हमने चर, चर्चा की राष्ट्रीय राजमार्ग पर। अब हमने जो भारत में सड़कों का विभाजन देखा था उसका दूसरा विभाजन था राज्य राजमार्ग या स्टेट हाईवे। ये जो स्टेट हाईवेज हैं वो राज्य की राजधानियों को उनके राज्य की राजधानियों को जिला मुख्यालय से जोड़ती है और इसके निर्माण और रखरखाव का जो कार्य है वो पीडब्ल्यूडी जो है वो पब्लिक वेलफेयर डिपार्टमेंट देखता है।
इसके बाद तीसरा विभाजन हमने देखा था प्रमुख जिला सड़कें। तो जो डिस्ट्रिक्ट रोड्स या जिला सड़कें हैं, ये जो प्रशासनिक केंद्र होते हैं, इन प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ने का कार्य करती है। फिर अगला आता है ग्रामीण सड़कें। तो ये जो सड़कें हैं वो गांवों को, प्रमुख गांवों को और गांवों के साथ-साथ जो प्रमुख शहरी क्षेत्र हैं उनसे जोड़ने का कार्य करती है। दिसंबर 2000 की यदि हम बात करें तो हम देखते हैं दिसंबर 2000 में इस योजना के साथ केंद्रीय योजना जिसे 100% सफल बनाने के उद्देश्य से इस योजना की शुरुआत की गई थी, जो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना है जिसे हम PMGSY के नाम से भी जानते हैं, इस योजना को ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का विस्तार और विकास करने के उद्देश्य से और इसे 100% सफल बनाने के उद्देश्य से इस योजना को बनाया गया था या लाया गया था। और हम देखते भी हैं कि इस योजना के आ जाने से काफ़ी हद तक जो है वो सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों या अंचलों तक जो सड़कों का विस्तार है, पक्की सड़कों का विस्तार जो है वो किया गया है। इसके बाद आती है अन्य सड़कें। अन्य सड़कों में जो सीमांत सड़कें हैं और अंतर्राष्ट्रीय महामार्ग को भी शामिल किया जाता है। इसमें BRO border road organisation या जिसे हम सीमा सड़क संगठन के नाम से भी जानते हैं, ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका जो गठन है वो 1960 में किया गया और इसके गठन का प्रमुख उद्देश्य ये था कि जो उत्तरी हिस्से हैं भारत के, उत्तरी और उत्तर पूर्वी हिस्से हैं, इस सीमा से लगे हुए जो भी सामरिक महत्व के क्षेत्र हैं या वहाँ जो सड़कें हैं, उन सड़कों के तीव्र निर्माण या हम कहें कि विकास और सुधार के लिए और इस सुधार और विकास में और तीव्रता से गति लाने के लिए इस संगठन का निर्माण किया गया। और इसके साथ ही साथ रक्षा तैयारियों को और ज़्यादा मजबूती प्रदान करने के लिए भी इस संगठन का निर्माण किया गया, या हम कहें कि इन पूरे सामरिक क्षेत्र या इन सामरिक क्षेत्र के जो सड़कें हैं उनको बनाने, इनके निर्माण और इनके निर्माण को और ज़्यादा मजबूती प्रदान करना और इनके विकास में तीव्रता लाना और साथ ही साथ रक्षा तैयारियों में जो मजबूती प्रदान करना है, ये इस संगठन के निर्माण का जो था वो महत्वपूर्ण उद्देश्य था।